नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों, हरियाणा पुलिस भर्ती से संबंधित एक और नई खबर आई है और अब क्या है, एसआई का भी रिजल्ट दोबारा आएगा। एसआई भर्ती का भी रिजल्ट रिवाइज होगा और हाई कोर्ट ने ये आदेश जारी किए हैं। तो क्या नई खबर है, क्या नई अपडेट है, यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। ये हरियाणा है प्रधान, अब तो सेंटर की तैयारी शुरू कर दो, क्योंकि आप देख रहे हैं डेली एक ना एक भर्ती जिसके कोर्ट में ये अभी आदेश दिए जा रहे हैं कि इसका रिजल्ट रिवाइज कर दो, इसका रिटर्न दोबारा ले लो या पूरी भर्ती दोबारा करो। पिछले एक महीने में तीन तीन से चार भर्तियां ऐसे देखने को मिल गई है, तो अभी भरोसा कुछ भी नहीं है। तो जान लेते हैं क्या नई अपडेट है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं क्या नई अपडेट है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का पुलिस सब इंस्पेक्टर के पदों के परिणाम पर जवाब, हमने अपने एक्सपर्ट की रिपोर्ट मानने के लिए बाध्य है। मैं चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, दो क्वेश्चन ऐसे थे जिन पे हाई कोर्ट में केस कर रखा है। क्वेश्चन कौन से देख लीजिए, राज्य का एग्जीक्यूटिव कौन होता है, एग्जीक्यूटिव हेड कौन होता है, चार ऑप्शन ये थे और इसका सही उत्तर राज्यपाल। और दूसरा क्या है, पहली बुद्धिदृष्ट परिषद की अध्यक्षता किसने की थी, चार ऑप्शन ये दे रखे, इसका सही आंसर है महाकश्यप। तो ये उम्मीदवारों ने सही आंसर दिए हैं, लेकिन इसको hssc मानने को तैयार नहीं है। लेकिन जो एक्सपर्ट है हाई कोर्ट के पंजाब यूनिवर्सिटी की एक्सपर्ट कमेटी है, उन्होंने भी इसको सही माना है और आयोग है अभी इसकी भी नहीं मान रहा है। तो फिलहाल जो है अगली सुनवाई 25 july को होने वाली है, बहुत जल्दी इसकी सुनवाई हो जाएगी, तो इसमें फैसला लिया जाएगा कि क्या होगा। बाकी अगर एक्सपर्ट ने ये बता दिया कि ये क्वेश्चन का आंसर सही है तो hssc को 101% ये रिज़ल्ट रिवाइज़ करना पड़ेगा। और रिज़ल्ट रिवाइज़ होगा तो आप सभी को पता है क्या होता है पहले की तरह। तो आपकी जो भी राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपने वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।